हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग वेदांत दर्शन के मूल सिद्धांतों के बारे में जानेंगे। ठीक है, जब हम वेदांत दर्शन की तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और आचार या मूल्य मीमांसा का अध्ययन करते हैं, तब ये कुछ सिद्धांत निकल कर आते हैं जिनको हम पॉइंट्स के थ्रू एक एक करके समझेंगे। पहला सिद्धांत क्या है? ये ब्रह्मांड ब्रह्म द्वारा ब्रह्म से ही निर्मित है, यानी कि ये जो संसार है ये किसने बनाया है? ब्रह्मा ने बनाया है। ये ब्रह्मांड ब्रह्म द्वारा ब्रह्म से ही निर्मित है। अब इन पॉइंट्स में आपको लिखना कैसे है, जो हम एक्सप्लेन कर रहे हैं वही आपको इसमें लिखना है। तो शंकराचार्य ने कहा है कि जिस प्रकार मकड़ी अपने अंदर के द्रव्य पदार्थ से, यानी कि अपने अंदर की शक्तियों से, अपने श्रम से, अपनी क्षमता से अपने जाल की रचना करती है, ठीक उसी प्रकार ब्रह्मा भी इस सांसारिक जगत का, इस ब्रह्मांड का निर्माण करता है। यानी कि ये ब्रह्मांड ब्रह्म द्वारा ब्रह्म से ही निर्मित है। दूसरा सिद्धांत क्या है? ब्रह्मा सत्य है और जगत मिथ्या है। ब्रह्मा सत्य है, जगत मिथ्या है। तो शंकराचार्य क्या कहते हैं कि ये जो सांसारिक जगत है इसका निर्माण होता है, नाश होता है, तो ये कैसा हुआ? झूठा हुआ, असत्य हुआ, मिथ्या हुआ। इसमें हमेशा परिवर्तन होता रहता है। लेकिन ब्रह्म, ब्रह्म सत्य है, क्योंकि ब्रह्म आज है, कल भी था और कल भी होगा। तो ब्रह्म सत्य है, जगत मिथ्या है। तीसरा सिद्धांत है आत्मा ब्रह्म का अंश है। आत्मा ब्रह्म का अंश है। अब शंकराचार्य ने आत्मा और ब्रह्म को एक ही माना है, यानी कि इन्होंने कहा है कि आत्मा और ब्रह्म अभिन्न है, इनमें कोई भेद नहीं है। और आत्मा को ब्रह्म का एक पार्ट माना है, यानी कि अगर आपका ब्रह्मा आ गए तो आत्मा क्या है, उससे निकली हुई एक छोटी सी चिंगारी है। चौथा सिद्धांत है मनुष्य अनंत ज्ञान एवं शक्ति का स्रोत है। तो शंकर ने, यानी कि शंकराचार्य ने मनुष्य को अनंत शक्ति एवं ज्ञान का स्रोत माना है, लेकिन वो क्या कहते हैं, मनुष्य माया के कारण अपनी शक्तियों को भूल जाता है। ठीक है, जो सांसारिक जगत है उसमें मोह माया के कारण वो क्या है, अपनी शक्तियों को भूल जाता है और इस माया जाल में फंस जाता है। लेकिन अगर मनुष्य अपनी शक्तियों को जान जाए, सब कुछ जान जाता है, तो वो मोक्ष को प्राप्ति करने में सक्षम हो जाता है। ठीक है, मतलब तब वो सब कुछ कर सकता है।
फोर्थ पॉइंट है, मनुष्य का विकास उसके संचित, प्रारब्ध और संचयमान कर्मों पर निर्भर करता है। तो संचित कर्म, प्रारब्ध कर्म और संचयमान कर्म क्या होते हैं? संचयमान यानी कि वर्तमान जीवन में जो हमने कर्म किए हैं उनको हम क्या कहते हैं? संचयमान। क्या कहते हैं? संचयमान कर्म, जो हमने वर्तमान जीवन में कर्म किए हैं। और इसके बाद संचित कर्म यानी कि पूर्व जन्म के संचित कर्म, उनको हम कहेंगे संचित कर्म। अब हम बात करते हैं प्रारब्ध कर्म के। तो पूर्व जीवन के वे संचित कर्म जिनका फल इस जीवन में भोगना है उनको हम क्या कहते हैं? प्रारब्ध कर्म। तो मनुष्य का विकास उसके संचित, प्रारब्ध और संचयमान कर्मों पर निर्भर करता है। यह है पांचवा सिद्धांत। सिक्स्थ है, मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है? मुक्ति है। तो शंकर, शंकराचार्य ने मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या माना है? मुक्ति। और मुक्ति को इन्होंने किस रूप में परिभाषित किया है? कहा है जब मनुष्य ज्ञान के द्वारा इस संसार की असत्यता से परिचित हो जाता है, यानी कि ये समझ लेता है कि ये संसार कैसा है, झूठा है, सब मोह माया है, इससे विरक्त हो जाता है और सांसारिक सुख दुख से उसे कोई मतलब नहीं होता है, सांसारिक सुख दुख का अनुभव नहीं करता है, तो उसे क्या कहते हैं? जीवन मुक्त कहते हैं। ठीक है, मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति माना है वेदांत दर्शन में। ठीक है, मुक्ति के लिए ज्ञान आवश्यक है। अब ये कहते हैं कि मुक्ति के लिए ज्ञान आवश्यक है। तो शंकराचार्य ने ब्रह्म को जानना यानी कि आध्यात्मिक जगत को जानना ज्ञान बताया है, और इस व्यावहारिक जगत को जिसमें हम रह रहे हैं, सांसारिक जगत को जानना क्या बताया है? अज्ञान, अविद्या बताया है। तो मुक्ति कब प्राप्त होगी? जब कोई आध्यात्मिक जगत का ज्ञान पाएगा। ठीक है, तो ज्ञान आवश्यक है। और इस व्यावहारिक जगत को इन्होंने अज्ञान यानी कि अविद्या बताया है, व्यावहारिक जगत को जानना। तो मुक्ति के लिए ज्ञान आवश्यक है। अब इन्होंने ज्ञान को पाने के लिए श्रवण, मनन और निदिध्यासन आवश्यक है। ज्ञान को पाने के लिए श्रवण, मनन और निदिध्यासन आवश्यक है। तो श्रवण, मनन, निदिध्यासन ये ज्ञान प्राप्त करने की तीन विधियाँ हैं। अगर कोई व्यक्ति भौतिक या आध्यात्मिक किसी भी जगत का ज्ञान प्राप्त पाना चाहता है, यानी कि अपरा ज्ञान या परा ज्ञान, तो उसको श्रवण, मनन, निदिध्यासन की तो आवश्यकता होगी। लेकिन अगर कोई आध्यात्मिक जगत का ज्ञान पाना चाहता है तो उसको श्रवण, मनन, निदिध्यासन के साथ साथ किसकी आवश्यकता होगी? साधन चतुष्टय की। तो एट्थ सिद्धांत यही है कि ज्ञान के लिए श्रवण, मनन, निदिध्यासन आवश्यक है। श्रवण क्या होता है? गुरु की बात को ध्यान से सुनना, एकाग्रचित होकर सुनना होता है श्रवण। मनन, यानी कि जो गुरु ने कहा है केवल सुनने से ही काम नहीं चलेगा, उस पर चिंतन मनन करना, उस पर विचार करना, वो कहलाता है मनन। अब आता है निदिध्यासन, यानी कि जो हमने उस पर विचार विमर्श किया है उसको उपयोग में लाना, ठीक है, उसको इम्प्लीमेंट करना, क्या कहलाता है? निदिध्यासन। अब श्रवण, मनन और निदिध्यासन के लिए साधन चतुष्टय आवश्यक है, यानी कि जो है इन्होंने आध्यात्मिक जगत के ज्ञान को ही ज्ञान माना है और इस जगत के ज्ञान को क्या अज्ञान, अविद्या स्वीकारा है। तो अगर कोई आध्यात्मिक जगत का ज्ञान पाना चाहता है उसको साधन चतुष्टय आवश्यक होगा। और साधन चतुष्टय आपके कौन कौन से थे? नित्य अनित्य वस्तु विवेक, भोग विरक्ति, समाधिमादि संयम। पहला कौन सा है? नित्य अनित्य वस्तु विवेक। दूसरा है भोग विरक्ति, तीसरा है समाधिमादि संयम और चौथा है मुमुक्षुत्व। तो इनको हम एक वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर हमने डिस्कस किए हैं वेदांत दर्शन के मूल सिद्धांत। यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.